hello friend, jai mata di. कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, अगर आप deepdan सही तरीके से नहीं करते हैं, सही तरीका deepdan karne का आपको नहीं पता, तो हमारा deepdan karne का कोई भी फ़ायदा नहीं है, कोई भी फल पुण्य प्राप्त हमें नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें ये जानना है कि दीपक हमें कैसे जलाना है, सही तरीका क्या होता है दीपक जलाने का। कार्तिक के पूरे महीने deepdan karne का महत्व होता है। अगर आपने पूरे महीने deepdan नहीं किया है तो एक दिन ऐसा होता है देव दीपावली, जिस दिन हम deepdan कर सकते हैं और पूरे कार्तिक के महीने का पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन उस दिन भी अगर हम ये गलती कर दें, deepdan नहीं करें सही तरीके से, तो हमें कोई भी फल जो है प्राप्त नहीं होता deepdan का। बहुत सारे जो है भक्तजन दूर दूर जाते हैं deepdan करने, पवित्र नदियों में, गंगा जमुना, बहुत दूर दूर जाते हैं deepdan करने के लिए, कार्तिक स्नान करने के लिए। लेकिन अगर वो सही तरीके से पूजा विधि से नहीं deepdan करते तो उनको कोई भी फ़ायदा नहीं है इतनी दूर जाने का। फ्रेंड देखिए, सब यही सोच के जाते हैं कि हम गंगा घाट जाएंगे, नदी में जाएंगे, वहाँ पे स्नान करेंगे, दीप जलाएंगे, deepdan करेंगे। लेकिन हमने वही काम सही तरीके से नहीं किया जिस काम के लिए हम जा रहे हैं, तो फिर उसका हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, कुछ भी पुण्य नहीं मिलेगा। तो हम आपको यही सब इस वीडियो में आज बताने वाले हैं कि हमें deepdan कैसे करना है। सबसे पहली बात, कार्तिक के महीने में deepdan karne का जो दिन है अब वो वो है देव दीपावली। तो देव दीपावली पे जो है ये आ, अंतिम दिन रह गया है कार्तिक के महीने का। इस दिन जो है देव दीपावली मनाई जाती है। हम हमारी दीपावली दी, दीपावली होती है, हमारी दीपावली को खाली दीपावली बोलते हैं, और जो कार्तिक की पूर्णिमा वाले दिन होती है उस दिन उसे कहते हैं देव दीपावली। मतलब ये हमारी दीपावली से भी बहुत बड़ी दीपावली होती है और ये देवों की दीपावली होती है। इस दिन जो है देवता जन जो है धरती पे उपस्थित होते हैं और दीपावली मनाते हैं। तो इस दिन का जो है deepdan बहुत ही ज़्यादा महत्व रखता है, बहुत ही ज़्यादा पुण्य प्राप्त होता है। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले हमें जो है ये जानना है कि deepdan हम क्यों करते हैं। देखिए, deepdan हम इसीलिए करते हैं कार्तिक की पूर्णिमासी पे, जो हम धनतेरस पे deepdan करते हैं और जो छोटी दीपावली बड़ी दीपावली पे deepdan करते हैं। अगर हमने आज के दिन मतलब बड़ी जो है देव दीपावली वाले दिन deepdan नहीं किया तो उस दीपावली का भी हमें कोई भी पुण्य प्राप्त नहीं होगा। सारा फल जो है भगवान बलि को चला जाता है। भगवान बलि को इसलिए चला जाता है क्योंकि भगवान बलि ने जो है विष्णु भगवान से वरदान मांगा था कि हे भगवान, जो पृथ्वी पे जो है भक्त जो हैं आपके, जो दीपावली मनाएंगे, दीपावली के तीनों दिन जो दीपक जलाएंगे, धनतेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली पे, उसका जितना भी पुण्य होगा वो मुझे मिलेगा। तो भगवान ने उन्हें ये वरदान दिया। लेकिन लक्ष्मी माता ने ये कहा कि पूरे साल में जो है भक्तजन जो है इसी दिन जो है दीपक जलाते हैं, इन तीन दिनों में ही दीपक जलाते हैं और पूरे साल इतना दीपक नहीं जलाते हैं। तो अगर उस दिन का दीपदान का जो पुण्य है तुम्हें मिल जाएगा तो उनको क्या मिलेगा? तो जब जो है बलि ने कहा था, भगवान बलि ने कहा था कि एक दीपावली और आएगी कार्तिक के महीने में, देव दीपावली, कार्तिक की पूर्णिमा में जो देव दीपावली पे दीपक जलाएगा उसका पुण्य उनको मिलेगा। मतलब जितनी भी दीपावली पे वो अपने तीन दिन जो है दीपक जलाएंगे धनतेरस, उनको जो है पूरा फल पुण्य प्राप्त होगा जो दीप देव दीपावली पर जलाएंगे। जो देव दीपावली पे नहीं जलाएंगे दीपक, उनको धनतेरस का, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली का दीपदान का जो पुण्य प्राप्त नहीं होगा, उनका पुण्य प्राप्त मुझे मिलेगा। तो इसीलिए जो है ये दे, दे, जो दीपदान हम करते हैं देव दीपावली वाले दिन, वो इसीलिए करते हैं क्योंकि हमें जो है उसका पुण्य हमें नहीं मिलता अगर हम इस दिन जो है दीपदान नहीं करते। इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि दीपदान जो है हमें देव दीपावली वाले दिन जरूर करना चाहिए। मतलब कि कार्तिक की पूर्णिमा पे हमें शाम के वक्त दिन ढलने के बाद जब अंधेरा होने वाला होता है तब हमें दीपक जलाने चाहिए। हम चाहें तो घर में भी दीपदान कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम जो है अगर घाट पे नहीं जा पा रहे हैं, पवित्र नदियों में नहीं जा पा रहे, बहुत सारे कारण ऐसे होते हैं नहीं जा पाते, तो हम घर में ही जो है इस तरीके से बर्तन में थोड़ा सा जल रख के और थोड़ा सा इसमें मतलब सादा जल और गंगा जल डाल के हम जो है घर में ही गंगा घाट या पवित्र नदी बना सकते हैं और इसमें जो है दीपदान कर सकते हैं। तो हमें दीपदान कैसे करना है, सही तरीका हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। दीपदान देखिए, सबसे पहली बात दीपदान कैसे करेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। तो अगर आप गंगा घाट जा रहे हैं तो गंगा घाट पे ऐसे करेंगे, अगर वहाँ पे नहीं जा रहे हैं, गंगा पवित्र नदी पे नहीं जा रहे हैं, नहीं जा पा रहे, तो आप इस तरीके से घर में नदी बना के और कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सादा पानी लेके उसमें थोड़ा सा गंगा जल डालना है। मैंने थोड़ा सा ही डाला है, ज़्यादा नहीं डाला, इतना ही आपको डालना है। और गंगा मैया को ध्यान में रखते हुए इस तरीके से जल डालते हुए आपको ये रखना है मन में भाव के हम जो है गंगा मैया की पवित्र नदी की जो है पूजा कर रहे हैं, उसको दीपदान कर रहे हैं। यहाँ पे हम एक पत्ता ले लेना है, आप पीपल का भी ले सकते हैं, पान का भी ले सकते हैं, आम का भी ले सकते हैं, जो भी पत्ता आपको मिले वो ले सकते हैं। लेकिन ये दीपदान जो है घाट पे पत्ते पे ही होता है। आप चाहें तो डोना भी ले सकते हैं। अगर आपके गंगा नदी पे छोड़ देनी है, उसके बाद हमें हल्के से चावल रखने हैं। अब अपने दीपक को जो है गंगा मैया का ध्यान करते हुए अपने दीपक को यहाँ रख देना है। तो हमें जो है दीपक को घाट पे रखना है, नदी में नहीं बहाना है। देखिए, नदी पे दीपक को बहाने का मतलब होता है कि हम पितरों का दीपदान कर रहे हैं। हमें पितरों का दीपदान नहीं करना, हमें देवों के नाम का दीपदान करना है, नदियों का नाम का दीपदान करना है, हमें पितरों के नाम का दीपदान नहीं करना। जब पितरों के नाम का दीपदान करते हैं वो नदियों में बहाया जाता है, दीपदान इस तरीके से नहीं बहाया जाता। हम जो है यही गलती कर देते हैं, हम घाट पे जाके और नदियों में जो है अपने दीपक को छोड़ देते हैं, उसका पुण्य प्राप्त हमें नहीं होता, कुछ भी फल नहीं मिलता। हमें जो है घाट के पास दीपक जलाना चाहिए। हमें दीपक जलाने के बाद उसके बाद नदी के जो घाट पे है इस तरीके से हल्दी और कुमकुम से जो है पूजना है घाट को। जैसे कि मान लीजिए आपने घर में इस तरीके से बनाई है तो इस तरीके से आप जो है घाट को पूज लेंगे हल्दी और कुमकुम से। और जैसे मैं पूज रही हूँ, इस तरीके से आप घर में भी कर सकते हैं। अगर आप घाट पे जा रहे हैं तो भी आपको इस तरीके से करना है। आपको ग्यारह, इक्कीस इस तरीके से बिंदिया बनानी है। आपको सारा सामान घर से ही लेके जाना है। अगर आप जा रहे हैं तो दीपक वगैरह घर से ही लेके जाना है, वहाँ से कुछ नहीं लेना। आपको पूरा इंतजाम अपने घर से ही करके जाना है। और इस तरीके से दीपक को घाट पे ही जलाना है अलग, और आपको फूल जो है चढ़ा देने हैं। आप फूल, जो आपको फूल मिल जाए आप वहीं से ले लीजिए और आपको फूल इस तरीके से चढ़ाने हैं। घर में अगर आप कर रहे हैं तो घर में आप यहाँ पे कितने भी दीपक जला सकते हैं। मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए बताया है। दीपक जला के एक ही आप ग्यारह इक्कीस जितनी आपकी क्षमता हो उस हिसाब से आप दीपक जला सकते हैं। देव दीपावली पे जितने दीपक जलाए जाएं उतना ही अच्छा और शुभ होता है, बहुत ही पुण्य प्राप्त होता है हमें दीपक जलाने से देव दीपावली पे, क्योंकि ये देव दीपावली है। इसके बाद हम जो है गंगा मैया को हल्दी और रोली से तिलक कर देंगे, मतलब इस तरीके चढ़ा देंगे, चावल अर्पित कर देंगे और जो है भोग में चीनी वगैरह कुछ भी, मीठे में मिश्री वगैरह कुछ भी भोग इस तरीके से कर सकते हैं। और दीपक से अगर आपने और भी दीपक लिए हैं तो आप एक दीपक से आरती करें गंगा मैया की। तो फ्रेंड देखिए, अब मैं आपको बताती हूँ, दीपक हमें जो है घाट पे लगाना है, गंगा में नहीं छोड़ना है। दीपक हमको घाट पे ही लगाना है। गंगा में दीपक जो छोड़ते हैं वो पितरों के नाम का दीपक छोड़ा जाता है, भगवान के देवी देवता के नाम का दीपक जो है घाट पे नहीं छोड़ा जाता है। तो आपको इस चीज़ का खास ध्यान रखना है, आपको दीपक को घाट पे नहीं छोड़ना है। तो अगर आप जो है घर में भी deepdan कर रहे हैं तो आपको इस तरीके से, मान लीजिए घाट है, अपने मन में भाव रखिए कि घाट है, आपको यहीं पे दीपक जलाने हैं। और अगर आप ग्यारह दीपक जला रहे हैं तो आपको ऐसे गोल गोल जो है चारों तरफ घाट के दीपक जला देने हैं और इस तरीके से पूजना है दीपक को। तो आपको खास ध्यान रखना है इस चीज़ का, आपको दीपक अगर पवित्र नदियों पे जा रहे हैं जलाने तो आपको घाट पे ही जलाना है, नदी में नहीं छोड़ना है। नदी पे दीपक जलाने का मतलब होता है, नदी पे छोड़ने का मतलब होता है हम गंगा मैया के सर पे दीपक रख रहे हैं, सर पे दीपक रख रहे हैं। और सर पे दीपक रखा हुआ वो अच्छा नहीं होता। अगर आपके सर पे कुछ चीज़ रखी जाए तो आपको कैसा लगेगा, गुस्सा आएगा। तो उस तरीके से आपको गंगा मैया के सर पे भी कोई चीज़ नहीं रखनी, दीपक वगैरह नहीं रखना है। फूल अर्पित कर सकते हैं बस, और जो है दीपक को फूल वगैरह चढ़ा के इस तरीके से गंगा मैया को पूज के और आप जो है अपनी पूजा को, अपने deepdan का पुण्य इस तरीके से कमा सकते हैं। तो आपको इसे छोड़ना है। और आप अगर पेड़ पौधों पे दीपक जलाएंगे देव दीपावली पे तो आपको जो है गमलों पे अगर आप जला रहे हैं तो गमले के ऊपर दीपक नहीं रखना है, आपको अलग रखना है, बिल्कुल अलग। दीपक का जो धुआं है वो पौधों पे नहीं जाना चाहिए। पौधों पे दीपक का धुआं जाने से दीपक जो है पौधे जो है झुलसते हैं, जलते हैं, तो उसका भी पुण्य प्राप्त नहीं होता। दीपक का धुआं इस तरीके से दीपक आपको लगाना है। दीपक की जरा सी भी लो या गर्माहट या फिर उनकी जो है धुआं होता है पौधों पे नहीं जाना चाहिए, अलग जलाना चाहिए हमको दिया बस। और भगवान अपने आप से दीपक जलाना है। कल देव दीपावली वाले दिन सात तारीख को पूर्णिमासी है कार्तिक की। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए jai mata di.